नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण एक समसामयिक घटना के संदर्भ में आज हम कुछ चर्चा करेंगे। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर जस्टिस श्री अरुण कुमार मिश्रा जी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी के नए अध्यक्ष होंगे। इनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली उच्च स्तरीय नियुक्ति समिति ने की है। और एक अन्य महत्वपूर्ण बात यह है कि इनके साथ ही महेश मित्तल कुमार और डॉक्टर राजीव जैन को आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया है। दरअसल माननीय न्यायमूर्ति श्री एच एल दत्तू के पिछले साल दिसंबर में रिटायर होने के बाद राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का पद पिछले छः माह से खाली चल रहा था। इसीलिए आयोग के पूर्णकालिक अध्यक्ष और दो सदस्यों के चयन के लिए पाँच सदस्यीय उच्च स्तरीय पैनल को पैनल की मीटिंग की गई। इसमें कौन-कौन लोग थे ये भी जरा सा आप ध्यान रखिएगा। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, गृह मंत्री अमित शाह जी, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी, राज्यसभा में नेता विपक्ष खड़गे और राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह जी भी शामिल थे। तो दोस्तों, परीक्षा के दृष्टिकोण से इस पर कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं जिन पर आपका ध्यान देना अत्यधिक आवश्यक है। सबसे पहला प्रश्न तो ये बन सकता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन हैं? तो इसका उत्तर क्या है? जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा। दूसरा, इनकी नियुक्ति किसने की? तो इनकी नियुक्ति की एक उच्च स्तरीय नियुक्ति समिति ने, जिसके अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री। अगर ज़्यादा डेप्थ में जाके क्वेश्चन पूछें तो ये भी पूछ सकते हैं कि जैसे स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन होते हैं ना, तो उसमें दो या तीन स्टेटमेंट दे देते हैं। तो पहले स्टेटमेंट में तो उन्होंने ये बता दिया कि एनएचआरसी के नए अध्यक्ष होंगे जस्टिस अरुण मिश्रा जी। दूसरे स्टेटमेंट में कह दिया इनके साथ ही दो नए सदस्य चुने गए, उनके क्या नाम है? तो उनके नाम है महेश मित्तल कुमार और डॉक्टर राजीव जैन। इसके अलावा जो नियुक्ति समिति थी जिसने जस्टिस अरुण मिश्रा जी को एनएचआरसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया, उस नियुक्ति समिति में कितने सदस्य थे? तो वो पांच सदस्यीय समिति थी। ठीक है, इसमें एक प्रधानमंत्री थे, गृह मंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा में नेता विपक्ष और राज्यसभा के उपसभापति। तो इतनी जानकारी आपको याद रखनी है। अगर दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।